नमस्कार, मैं प्रिया राज और आप देख रहे हैं ek news 24। जिस तरह से चुनावी दौर था, इसी बीच बीजेपी का अनुमान था कि इस बार वो 400 पार यानी पारी कर लेगी और लोगों का भी अनुमान हो गया था कि बीजेपी 400 पार लाकर इस बार एक मिसाइल कायम करेगी। पर चुनावी परिणाम देखा जाए तो ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि 240 सीटों पर ही सिमट रह गया 400 पार का नारा। जिस तरह से लोगों ने और बीजेपी के जो दिग्गज नेताओं थे उनका कहना था कि इस बार 400 पार जाएंगे, पर वाकई ऐसा हुआ नहीं, जिसके बाद अब लोगों का अनुमान लगाया जा रहा है कि कहाँ कमियां आई, क्या बातें हुई जो कि बीजेपी 400 पार नहीं कर पाई। वहीं आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष कांग्रेस के नेता यानी राहुल गांधी अब केंद्र सरकार और पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए नजर आ रहे हैं। जिस तरह से वो संसदीय दल बैठक में भी अपनी बयानबाजी करते नजर आ रहे थे। वहीं नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या से चुनाव लड़ने के समय पहले वहां दो बार सर्वे कराया और सर्वे ने उन्हें बताया कि आप वहां से चुनाव मत लड़िएगा। उसके बाद पीएम मोदी वाराणसी से चुनाव लड़ने चले जाते हैं और वहां से निकल जाते हैं। तो इसी बीच अब बात यह है कि आखिर क्या ऐसी तमाम बातें हुई कि अयोध्या से जब सर्वे कराया गया तो पीएम मोदी वहां से हार का सामना करना पड़ा और पीएम मोदी के सर्वे ने भी ऐसा बताया कि वहां से चुनाव मत लड़िएगा, जबकि अयोध्या की आए दिनों में काफी चर्चे में पीएम मोदी बने रहे। जिस तरह से राम मंदिर का भव्य निर्माण हुआ, कई सांसद से लेकर कई सेलिब्रिटीज से लेकर कई दिग्गज नेताएं वहां आए दिन पीएम मोदी का जय जयकार करते थे। वहां की जनता भी काफी खुश थी। सिर्फ अयोध्या की जनता नहीं, पूरे भारतवासी इस जिस इस मंदिर के भव्य निर्माण का जश्न मना रहा था। जिस तरह से लोगों की आस्था उसके बीच प्रकट हुई थी, लोगों का कहना था कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हमारे राम को फिर से हमारे देश में लाया, इसे लेकर लोग काफी खुश थे। लेकिन फिर भी इतना करने के बाद, इतनी जय जयकार के बाद भी पीएम मोदी का सर्वे फेल कैसे हो गया? आइए हम आपके बीच साझा करते हैं कि और क्या कुछ कह रहे हैं नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर चर्चा के दौरान लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष यानी राहुल गांधी ने सोमवार यानी 1 जुलाई को केंद्र सरकार पर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भी सियासी हमला बोला। अपने भाषण के दौरान राहुल गांधी ने कई मुद्दे उठाए। इस दौरान राहुल गांधी ने अयोध्या अयोध्या का भी जिक्र किया। आपको बता दें कि राहुल गांधी जब लोकसभा में अपनी बात रखे थे, उस दौरान फैजाबाद से सपा सांसद अवधेश प्रसाद जी भी उनके साथ लोकसभा में बैठे थे। इस दौरान लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने कहा कि अयोध्या फैजाबाद से सपा सांसद अवधेश प्रसाद ने उन्हें बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या से चुनाव लड़ने के लिए दो बार सर्वे करवाया और सर्वे करवाने वाले ने साफ कह दिया कि अयोध्या से चुनाव मत लड़िएगा क्योंकि अयोध्या की जनता हरा देगी, इसलिए नरेंद्र मोदी वाराणसी गए और वहां बचकर निकले।
आखिर कारण क्या था हार की, बीजेपी किस तरह से अयोध्या में हार गई, ये भी हम आपके बीच साझा कर रहे हैं। जिस तरह से लोकसभा में कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने आगे बताया कि अयोध्या से समाजवादी पार्टी के सांसद बने अवधेश प्रसाद ने उन्हें बताया कि उनको पहले ही दिन से चुनाव जीतने का विश्वास था। वहीं राहुल ने कहा कि अयोध्या फैजाबाद सपा सांसद ने मुझे बताया कि वहां के लोगों की जमीन तो ले ली गई मगर उनको मुआवजा नहीं दिया गया। और राहुल ने आगे कहा कि जिनकी जमीन ली गई उनको मंदिर के उद्घाटन में भी नहीं बुलाया गया। वहीं नरेंद्र मोदी ने अयोध्या से चुनाव लड़ने के लिए दो बार सर्वे करवाया और सर्वे करने वाले के लिए साफ कह दिया कि आप अयोध्या से चुनाव तो मत ही लड़िएगा। वहीं कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने आगे कहा कि सपा सांसद अवधेश प्रसाद सिंह ने उन्हें बताया कि छोटे-छोटे दुकानदारों के व्यापारों को तोड़कर उन्हें सड़क पर ला दिया गया। उन्होंने कहा कि उद्घाटन में अडानी अंबानी थे, लेकिन अयोध्या का कोई नहीं था। अयोध्या की जनता के दिल में नरेंद्र मोदी ने भय पैदा कर दिया, उनकी जमीन ले ली, उनके घर गिरा दिया और मंदिर के उद्घाटन तक में नहीं जाने दिया। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि किस तरह से राहुल गांधी पैच तो जैसा कि अभी आपने सुना कि किस तरह से राहुल गांधी ने मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि अयोध्या के भव्य निर्माण में अडानी, अंबानी, कई महान सेलिब्रिटीज से लेकर कई दिग्गज राजनेता है, लेकिन अयोध्या वासियों के लिए मोदी ने जगह नहीं दी। जिस तरह से वो अयोध्या में आकर राम मंदिर का निर्माण किया और अयोध्या वासी को ही नहीं बुलाया, तो ये किस तरह का चीज है। और वही उन्होंने कहा कि जो पीएम मोदी है वो छोटे-छोटे व्यवसायी दुकानदारों से जमीन हड़प ली, उनके दुकानें गिरा दी, उन्हें जमीन पर ला दिए, तो कैसे वहां से अब लोग उन पे विश्वास करेंगे, किस तरह से उन्हें वोट देकर फिर आगे करेंगे। वहीं ये भी कहा कि अयोध्या में जब राम मंदिर का निर्माण हो रहा था, लोगों से जमीन ले ली गई, उसका मुआवजा नहीं दिया गया, जिसे लेकर वहां के अयोध्या वासी काफी आक्रोश में है। और इन्हीं बातों को मद्देनजर रखते हुए पीएम मोदी को इस बार अयोध्या में वो जीत का सामना नहीं करने पड़े। जिस तरह से उनकी जय जयकार हो रही थी, वहीं अब वहां की जनता उन्हें नहीं चाहती है। वहीं पीएम मोदी ने कहा कि राहुल गांधी चाहते हैं कि उनके परिवार से ही कोई प्रधानमंत्री बने और मैं तो एक चाय बेचने वाला साधारण व्यक्ति था और देश का तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गया। ये बात राहुल गांधी को पच नहीं रहा है। तो ऐसी तो बयानबाजी वो करते नजर आएंगे ही, पर राहुल गांधी ये भूल रहे हैं कि मैं किस तरह का व्यक्ति हूं। जिस तरह से मैं देश का तीसरी बार प्रधानमंत्री बना हूं, मैं अपनी जनता के हित के बारे में सोचता हूं, भारत के विकास के बारे में सोचता हूं, भारत का अन्य देशों के संबंध के बारे में सोच रहा, सोचता हूं और यहां तक कि जो पहले के प्रधानमंत्री है उनका भी मैं उतना ही सम्मान करता हूं। एक बार राहुल गांधी को म्यूजियम में जाकर देख लेना चाहिए।
जिस तरह से राहुल गांधी मेरे तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने पर काफी बातें उन्हें खटक रही है, जिस तरह से वो बयानबाजी कर रहे हैं अयोध्या को लेकर, वाराणसी को लेकर अपनी बातें साझा कर रहे हैं और जो कि गलत वे में कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं ये तो पता चलता है कि राहुल गांधी को मेरे तीसरे बार प्रधानमंत्री बनने पर काफी आशंका है और उन्हें भय भी है और यही डिप्रेशन में आकर वो ऐसे ऐसे बयानबाजी करते नजर आ रहे हैं। तो आज के लिए इतना ही। ऐसे तमाम खबरों के साथ आप हमारे साथ जुड़े रहिए ek news 24 पर। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और लाइक कीजिए। धन्यवाद।